दोस्तों नमस्कार, आपके घर में हो महालक्ष्मी का प्रवेश, मैं हूं देवेश। दोस्तों रोजाना सुबह और शाम हम आपकी सेवा में छह महत्वपूर्ण खबरों का मजेदार एनालिसिस लेकर आते हैं, इसलिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। उसी क्रम में दोस्तों हम चर्चा करेंगे कि बिहार में हिंदुओं के खिलाफ जो हिंसा हुई भैया, उसके लिए क्या डिफेंसिव आर्ग्यूमेंट दिया जा रहा है और पूरी दुनिया चुप है भैया जी वो सुनने के बाद भी। साथ में भैया जी Supreme Court ने एक आदेश दिया है, चैनल को भारत सरकार ने बंद कर दिया था तो भैया जी उसको चालू कर दिया है। लॉजिक क्या दिया है Supreme Court ने, डिस्कस करना बेहद जरूरी है। साथ में भैया जी बैंक ऑफ बड़ौदा ने भैया जी रूसी कच्चे तेल के लिए पेमेंट करने से मना कर दिया है, कच्चा तेल नहीं खरीद रहे हैं भैया जी, क्यों, डिस्कस करेंगे। साथ में भैया कोको आइलैंड भैया जी म्यांमार को दिया था, टेंशन बन गई है भारतीय सेनाओं के लिए, भैया जी क्या कर रहे हैं हम डिस्कस करेंगे। LIC भाई साहब सब कह रहे थे LIC ने भैया अडानी में निवेश क्यों किया, LIC ने किस तरह पैसा पीटा भैया पिछले वित्त वर्ष में। ये जो LIC का पॉइंट है वो हमारे स्टूडेंट्स के बेहद काम का है भाई साहब। तो ये हर घटनाक्रम एक से बढ़कर एक है, आपको पक्के से मजा आएगा, आनंद के साथ video देखिएगा। साथ में कल है अपना हनुमान प्राकट्योत्सव का उपलक्ष्य, इसलिए 50% तक का भारी भरकम डिस्काउंट मिल रहा है Atmanirbhar investor futures and option course के लिए। इसी video के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दी गई है, उस पर क्लिक कीजिएगा, व्हाट्सएप ओपन होगा, वहां आपको कोड देना है, जय हो श्री चाट महालक्ष्मी जी की। जैसे ही कोड देंगे डिस्काउंट आपके लिए उपलब्ध हो जाएगा। अब दोस्तों आप देख लीजिए, पीड़ित को दोषी बनाए जाने की प्रक्रिया तो बराबर चल रही है भारत से लेके पूरी दुनिया में भाई साहब, लेकिन ये जो स्टेटमेंट है ये किसका है भैया जी? ये सेकुलर पार्टी का है भैया जी, कि बम बना रहे हैं आत्म सुरक्षा के लिए, self-defence के लिए बना रहे हैं, और भैया जी जस्टिफाई करा जा रहा है। सोचो आप, ये है भैया जी सेकुलरिज्म की असली सच्चाई जो आप सभी को पता है, लेकिन भैया जी हाईलाइट करना बेहद जरूरी है, क्योंकि चंद दिनों के बाद ये लोग फिर आएंगे हम लोगों को सेकुलरिज्म का पाठ पढ़ाने के लिए। पता नहीं भैया जी Supreme Court हुआ, पुलिस हुआ, उनको ये बात समझ में आ रही कि नहीं आ रही भैया जी self-defence का क्या मतलब है भैया जी? मतलब पत्थर भी आप फेंको, चप्पल भी आप फेंको, फिर बम भी बनाओ, फिर कहते क्या है भैया जी self-defence, self-defence. और भाई साहब यहाँ नहीं, आप चले जाओ किसी भी देश में पॉलिटिक्स देख लो, अमेरिका में देख लो, ब्रिटेन में देख लो, यूरोप में देख लो, हर जगह भाई साहब सेकुलरिज्म, मानव अधिकारों के नाम पर इन्हीं लोगों को पाला पोसा जाता है भाई साहब, क्योंकि इनके पास काय की ताकत है, इनके पास वोट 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 की ताकत है, एकजुट होके वोट डालने के लिए संगठन है। इसलिए हम कहते हैं भैया जी कि हम लोगों ने भगवान श्री राम को सिर्फ पूजा है, हम लोग पूजते रह गए, जिन्होंने प्रेरणा प्राप्त करी वो आगे निकल गए। भाई साहब अलायंस बिल्डिंग में हम क्यों पीछे हैं भैया जी, सवाल है ये। हम तो भैया जी साफ साफ कहते हैं कि जो व्यक्ति जात पात करे वो भैया हिंदू धर्म का सबसे बड़ा दुश्मन है। ये लोग नहीं है भैया दुश्मन, नहीं है दुश्मन। बाबर अपने साथ 40 मुसलमान लेकर आया था, 40 मुसलमान लेके आया था बाबर, इतिहास गवाह है। तो भैया जी जो जात पात करे वो सबसे बड़ा दुश्मन है हिंदुओं का, इसलिए ये अलायंस बिल्ड होना चाहिए भैया जी 2024 के पहले पहले नहीं होगा तो भैया जी ये जो बम self-defence के लिए बन रहे हैं ये फिर ऑफेंस में भी इस्तेमाल किए जाएंगे हमारी आंखों के सामने। अब दोस्तों ये कोको आइलैंड है भैया जी, नेहरू साहब की जो गलतियां कहिए या उनकी भैया जी जो टाइम पास कहिए या उनके नजरअंदाजी में ये जो घटनाएं हुई हैं, इनका जो है खामियाजा आगे आने वाले सैकड़ों सालों तक हम भुगतेंगे। म्यांमार का कहना है, थाईलैंड का कहना है क्या कि भैया जी हमें तो भारत का कुछ नहीं लेना देना, हम भारत के खिलाफ कुछ बिल्ड नहीं कर रहे। अरे भैया तुम्हारे पास पैसा है नहीं, तो यहाँ पे कोको आइलैंड में आप मिलिट्री इंफ्रास्ट्रक्चर क्यों खड़ा कर रहे हो? किससे आपको डर है? किससे डर है आपको? क्यों आप हैंगर बना रहे हो? क्यों आप बड़ी बड़ी हवाई पट्टी बना रहे हो? दोस्तों को कहा जाता है कि जिस बात का जिक्र सारे फसाने में ना था वही बात इनको नागवार गुजरी। दिक्कत कोको आइलैंड से नहीं है, दिक्कत यहाँ है ग्रेटर निकोबार आइलैंड में हमारा प्रोजेक्ट बन रहा है, ट्रांसशिपमेंट हब बन रही है, इसलिए उसके ऊपर ये कोको आइलैंड में अब चीनी लोग इंफ्रास्ट्रक्चर बना रहे हैं, क्योंकि इस रास्ते पर भारत का होने वाला है कब्जा। ये डिस्कस कर चुके हैं हम पहले। तो भैया जी ये जो ग्रेटर निकोबार आइलैंड पर प्रोजेक्ट बन रहा है भैया जी, इसका भारत में विरोध हो रहा है। क्या बोल रहे हैं? बोले पेड़ काट दोगे, बोले वहां पर जो ट्राइबल लोग रहते हैं उनकी जिंदगी खत्म हो जाएगी। मतलब आप देख लो दोहरे फ्रंट पर काम चल रहा है। भारत में मीडिया एनजीओ लगे हुए हैं, यहाँ पर चीन लगा हुआ है कोको आइलैंड में। उद्देश्य क्या है? ग्रेटर निकोबार का जो प्रोजेक्ट है उसको रोकना, इसको ये बढ़ता रहे उसके लिए 2024 में भैया जी घर से निकल के वोट डालना पड़ेगा। नहीं वोट डालेंगे तो भैया जी ये तो लटक गया समझो। अब भैया जी ये World Bank है भैया जी समझ में नहीं आता, छह दशमलव छह से घटा के भारत की विकास दर छह दशमलव तीन कर दी। कितनी घटाई? पॉइंट थ्री परसेंट। और जमाने भर में हल्ला चालू हो गया। लेकिन लॉजिक लॉजिक सही है। लॉजिक क्या है भैया कि भारत में ब्याज दरें बढ़ गई हैं, लोगों की कमाई नहीं बन रही है, तो भैया जी लोगों के पास पैसा कम है, पैसा कम है तो वो खर्चा क्या करेंगे। तो पॉइंट तो सही है। हमारा मुद्दा सिर्फ इतना सा है कि ये जो है कोई ऐसी गिरावट नहीं है कि हमारे रातों की नींद और दिन का चैन उड़ जाए। लेकिन लेकिन RBI की एमपीसी की मीटिंग कल चालू होने वाली है, तो भैया शक्तिकांत दास साहब सुन लो क्या बोल रहा है World Bank.
छह दशमलव तीन से भी नीचे चली जाएगी अगर आप ब्याज दरें ऐसे ही बढ़ाते रहे। भैया जी लोगों की कमाई बढ़ नहीं रही है, कैसे काम चलेगा? महंगाई को कम करने के लिए आपका जो प्रयास है और ग्रोथ को बढ़ाने के लिए आपकी जो कोशिश है उसमें संतुलन होना जरूरी है, नहीं तो भैया जी गाड़ी को पटरी से उतरते देर नहीं लगेगी। अब दोस्तों कौन थी वो महुआ मोइत्रा मैडम, राहुल गांधी कह रहे थे साहब LIC तो उल्लू है, LIC ये क्यों करता है, LIC वो क्यों करता है। LIC जो करता है वो आप उसकी रिपोर्ट में देख लो भैया जी, पिछले वित्त वर्ष में कितना पैसा कमाया है सोचो आप, पैंसठ हजार करोड़ रुपया का प्रॉफिट हुआ है। और इन्होंने बेंचमार्क इंडेक्स निफ्टी को पछाड़ा है। कैसे पछाड़ा भैया, हमारे विद्यार्थी स्टूडेंट ध्यान दें, इन्होंने कुछ नहीं किया, इन्होंने कुछ नहीं किया। इन्होंने क्या किया भाई साहब, eat five star do nothing. भारतीय टेलीविजन के इतिहास में सबसे बढ़िया एड है और एक ऐसा विज्ञापन है जो हम सभी निवेशकों के काम का है। Eat five star do nothing. इन्होंने सिर्फ इतना किया कि नीचे जब भी मार्केट कमजोर हुआ लेके बैठ गए माल, अच्छा माल सस्ते दाम में खरीदना, इसी को बोलते हैं Contrarian बेट। जो हम बार बार कहते हैं ना कि साहब अच्छा माल सस्ते दाम पे खरीदो, गिरावट आए मुस्कुराने का मौका है, डर खरीदा जाता है, लालच बेचा जाता है, उसी को बोला जाता है कॉन्ट्रेरियन इन्वेस्टर। यही कर रही है LIC, परिणाम आपके सामने है। इसलिए हमें भैया कुछ नहीं करना है, कुछ ना करके आप शेयर मार्केट में ज्यादा पैसा कमा लोगे, ज्यादा भरोसा नहीं है तो भैया हाथ कंगन को आरसी क्या, पढ़े लिखे को फारसी क्या, आपके सामने परिणाम है। और हमारे स्टूडेंट्स ध्यान दें भाई साहब कि निवेश करने के लिए आपको किसी की टिप नहीं चाहिए। हमने अभी सुबह डिस्कस किया था भैया जी पेप्सी वीवीएल, भैया जी ये जो चीज है ये आप सभी इस्तेमाल करते हो। गर्मियों में पेप्सी की डिमांड रहती है, कोक की डिमांड रहती है। ये जो चीज है इसको आपको आसपास नहीं देखना, टीवी यूट्यूब पे नहीं देखना, ये आपके साथ हो रहा है, आप इसको अनुभव कर रहे हो, कंज्यूम कर रहे हो। तो अपने चारों ओर आपसे जुड़ी हुई जो इन्वेस्टमेंट थीम है उनको पकड़िए और फिर कॉन्ट्रेरियन इन्वेस्टर बन के जब सब बेच रहे हो तब खरीदिए। आपका पैसा क्यों नहीं बनेगा भैया, LIC का बन गया तो आप कौन से अनोखे हो। अब भैया जी Supreme Court ने ये जो है मीडिया वन जो चैनल है उसके ऊपर लगा हुआ बैन वैन सब हटा दिया। अब ये जो Supreme Court का कहना है उसमें एक बात जो कमजोरी हमें लगती है भाई साहब कि भैया कोई भी आपने काम किया, मान लो भारत सरकार ने बैन लगाया, तो आपको भविष्य में जुडिशियल रिव्यू के लिए तैयार रहना है। मतलब कि भैया केस मजबूत रहना है, आपके पास एविडेंस होना चाहिए, रिपोर्ट होना चाहिए जो कि केस की बैकिंग में लगे। ऐसे ही आपने बैन कर दिया तो भैया जुडिशियल रिव्यू में आप कसौटी पर खरे नहीं उतरोगे, इस बात की संभावना है।
तो हम ये कह रहे हैं कि Supreme Court ने तो ये कह दिया भाई साहब कि मीडिया वन पे जो बैन लगा था वो गलत है, ये चैनल बहाल कर दिया। दिल्ली में जो दंगे हुए थे उनका इन्होंने जो प्रसारण किया उसके एवज में लगा हुआ था ये बैन, अब वो बैन हट जाएगा। तो Supreme Court का कहना यह है कि डेमोक्रेसी के लिए बहुत जरूरी है, ये सेकुलरिज्म के लिए बहुत जरूरी है, फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन है। देश की सरकार का विरोध करना देश का विरोध करना नहीं होता। बिल्कुल सही बात है, इस बात में कोई भी हमें दिक्कत नहीं है, सही बात है भाई साहब। मोदी सरकार ने, इंटेलिजेंस ब्यूरो ने अगर जो है ये केस बनाया है, बैन लगाया है, तो ज्यादा कमी उनकी तरफ से दिख रही है कि उन्होंने सील्ड कवर में दिया और केस मजबूत नहीं किया। अगर आप केस मजबूत करोगे भैया, अगर आपका वैसे और भाई साहब अगर आपका केस मजबूत है तो आप रिव्यू पिटीशन डाल सकते हो। ऐसा थोड़ी है कि कार्यक्रम समाप्त हो गया यहाँ पे, आप रिव्यू डलवा लो, आप Supreme Court से फिर निवेदन करो। लेकिन अगर आप केस ढंग से लड़ नहीं सकते, उसमें पैरवी नहीं कर सकते, तो भैया जी ये काम भी मत करो, नहीं तो पता क्या होता है, लेने के देने पड़ जाते हैं। अब भैया जी बैंक ऑफ बड़ौदा देख लो, इनने क्या किया भाई साहब, इन्होंने कह दिया है कि सिक्सटी डॉलर की प्राइस कैप है। इस प्राइस कैप के ऊपर जिन लोगों ने कच्चा तेल खरीदा था, ओएमसीज ने, ऑयल मार्केटिंग कंपनीज ने, ने कहा साहब हमने खरीद लिया, पेमेंट करवा दो, तो बैंक ऑफ बड़ौदा ने हाथ खड़े कर दिए, बोले ना इससे ऊपर हम जो है नहीं कर पाएंगे। क्यों? अभी हाल में जो कच्चा तेल उछला तो उसमें कुछ ओएमसीज ने ज्यादा पेमेंट पे माल उठा लिया रूस का, अब पेमेंट रुक गया उनका। तो आप में से तो हमारी तरह आपको लग सकता है कि बहुत बड़ी दिक्कत हो गई, अब तो जो है हम रूस का कच्चा तेल नहीं उठा पाएंगे, क्योंकि लोग बाग बोल रहे हैं कि सौ डॉलर तक जाएगा कच्चा तेल, उछाल बहुत तेज आएगा। तो भाई साहब इसी में एक अच्छी खबर भी है। अच्छी खबर ये है कि बैंक ऑफ बड़ौदा ने कहा है कि डॉलर के बेसिस पर जो भी पेमेंट हो रहा है वो प्राइस कैप का पालन करेगा। यदि आप पैंसठ सत्तर पे लेते हो कच्चा तेल तो डॉलर छोड़ो, आप Rupee को अपनाइए, Rupee में पेमेंट कीजिए। तो भाई साहब ये बात तो बहुत सही है, ये बात तो आप लोग भी हमेशा से कह रहे हैं कि रूस से कच्चा तेल खरीदना है तो डॉलर के बजाय रुपये में कारोबार कीजिए। तो बैंक ऑफ बड़ौदा को रुपये में कोई टेंशन नहीं है। इनफैक्ट ऐसा लगता है कि हम रुपये की तरफ खिसक रहे हैं। अगर प्राइस कैप का वायोलेशन तो होगा, पक्के से होगा अगर कच्चा तेल ऊपर गया तो उस केस में डॉलर हटेगा, रुपया मजबूत बनेगा। तो इनफैक्ट कच्चे तेल के ऊपर जाने से हमें नुकसान होता है, लेकिन अगर ये घटनाक्रम होता है तो कम से कम रुपए के फ्रंट पे हम मुस्कुरा सकते हैं, ये बात पक्की है। अब दोस्तों आप में से जो लोग शेयर मार्केट में शुरुआत कर रहे हैं वो फोकस कीजिए आत्मनिर्भर इन्वेस्टर कोर्स में। इसमें हमने सिखाई है बाजीराव की वेल्थ क्रिएशन स्ट्रेटजी, वही स्ट्रेटजी है जिससे पेशवा बाजीराव ने मुगलों की मटिया मेटी थी, वही स्ट्रेटजी शेयर मार्केट में भी चलेगी मक्खन की तरह। साथ में यदि आपको शेयर मार्केट की गिरावट में और जो है यदि मार्केट वहीं का वहीं रहे तो पैसा कमाना है तो काम आएगी आचार्य चाणक्य की हेजिंग स्ट्रेटजी, जिसे आप सीख जाइए Atmanirbhar futures and option course के माध्यम से। जिस कोर्स को आपको ज्वाइन करना है लिंक दी गई है इसी video के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, उसमें क्लिक कीजिए, व्हाट्सएप ओपन होगा, वहां आपको कोड देना है जय हो श्री चार्ट महालक्ष्मी जी, तुरंत आपके ऊपर डिस्काउंट एप्लीकेबल हो जाएगा। हनुमान प्राकट्योत्सव के उपलक्ष्य पे मिल रहा है। कल जो है अपना ये कल जो है हनुमान जयंती का अवसर है, लाभ उठाइए इस डिस्काउंट का जल्दी से जल्दी। video देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। जय श्री राम।